ये बिल्कुल एक संभावना है कि कोई अपना रूप बदल सकता है अगर वो चाहे तो और आज भी ये घटना कई लोगों के द्वारा देखी जाती है विशेश रूप से हनुमान भक्तों में तंत्र विज्ञान के कई पहलू है एक वेद इसके लिए समर्पित है बच्पन से ही मैंने हनुमान के बारे में सुना है किस बारे में? हनुमान मैंने ऐसा सुना है कि हनुमान जब चाहे विशाल रूप धारन कर लेते थे वो उड़ा करते थे वो बहुत छोटे भी बन जाते थे जैसे वो अपने शरीर को बहुत छोटा कर लेते थे क्या ये सच था या केवल कोई कल्पना थी या कोई प्रती या वैसा कुछ था धन्यवाद किसी व्यक्ति का छोटा या बड़ा होना या उड़ना या कुछ और करना क्या ऐसी संभावना है? संभावना बिलकुल है ये हकीकत है ऐसा इस देश में इस संस्कृती में काफी प्रचलित था लेकिन इसे अच्छा नहीं माना जाता था लेकिन कहीं और इसे अच्छा माना जाता था खास कर मूल अमेरिकी संस्कृतियों में वहां शेमनिजम यानि ओज़ा धर्म की एक पूरी परंपरा मौझूद है जहां ये आज भी वहां ये बातें आम हैं कि कैसे एक मूल अमेरिकी ओज़ा एक चील बन जाता है, एक मक्खी बन जाता है, एक भेडिया बन जाता है खुद को किसी दूसरे रूप में बदल लेता है और वहां चला जाता है और ये सब तो ये सिर्फ कहानिया नहीं है ये बिल्कुल एक संभावना है कि कोई अपना रूप बदल सकता है अगर वो चाहे तो ध्यान लिंग में एक पैनल है जहां किसी ने खुद को एक ऐसे रूप में रूपांतरित किया था जो किसी दूसरे व्यक्ति के लिए माइने रखता था क्या आपने देखा है? आपको पता नहीं था? तो लोगों का अपनी सुविधा के अनुसार वो जैसा चाहे वैसा रूप ले लेना ये कोई नई बात नहीं है या ये कोई अनसुनी बात नहीं है दुनिया के लगभग हर हिस्से में ये मौजूद है इन दिनों खासकर इसका एक बड़े पैमाने पर प्रचार किया जा रहा है उत्तर अमेरिकी और दक्षिन अमेरिकी ओजहाओं के बारे में ओजहाओं का चील बन जाना और भेडिया बन जाना ये दो रूप उनके लिए बहुत आम है यहाँ ये कोई अंसुनी बात नहीं थी लेकिन हमारी संस्कृती में इसे अच्छा नहीं माना जाता था वहाँ इसे अच्छा माना जाता है क्योंकि ये आध्यात्मिकता नहीं है ये तंत्र विद्या है यहाँ हमारे तंत्र वैग्यानिक मैं उन्हें वईग्यानिक इसलिए कहता हूँ क्योंकि वे उसी तरह के हैं वे खुद को पक्षी या जानवर में बदलने की तकलीफ नहीं उठाते क्योंकि इसमें खत्रा है एक सुन्दर कहानी है जिसमें उस रिशी का क्या नाम है जिन्होंने निगल लिया था क्या आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ अश्विनी कुमार और वो उनके पास कुछ सीखने गए थे शुकलाचारिया हाँ क्या उन्होंने घोड़े का रूप ले लिया था अश्विनी कुमारों ने घोड़े का रूप ले लिया था और उन्होंने क्या निगल लिया था शुकलाचार्य को मेरे ख्याल से तो एक पूरी बड़ी कहानी है जो शायद महाभारत का ही एक हिस्सा है ये कृष्ण अवतार से जुड़ी कहानी ज्यादा है तो इतिहास में इस तरह की कई घटनाएं मौजूद हैं और लेकिन इसे चीजें करने का निचले स्तर का तरीका माना जाता था क्यूंकि जब आप कोई और रूप ले लेते हैं तो इस शरीर को सुरक्षित रखना होता है और इसका हमेशा दुरूपयोग हो सकता है तो ऐसी घटनाएं हुई हैं जहां किसी ने अपने शरीर को थोड़ी सुरक्षा के साथ वहाँ छोड़ दिया और मान लीजिए वो एक चील बन गया और कुछ समय के लिए उड़ते रहे लेकिन जब वो चील वापस आई तो शरीर वहाँ नहीं था तो अब वो चील क्या करेगी? चील आकर यहां बैठती है और कहती है मैं एक योगी हूँ दैनी अस्थिती है न? चुकि आप उड़ नहीं सकते इसलिए आपको लगता है कि चील होना एक बड़ी बात है चील होना कोई बड़ी बात नहीं है हाला कि वो उची उड़ती है पर वो हर समय नीचे देखती रहती है यहां बैठकर उपर देखना ज्यादा अच्छा है उपर जाकर नीचे देखने के बजाए वाकई? तो यहां तंत्र वैग्यानिकों ने दूसरी तरह के तरीके विक्सित किये यानि वो खुद कोई दूसरा रूप नहीं लेते वो दूसरे रूप चुनते हैं और उन्हें ऐसा बना देते हैं कि वो एक खास तरह से काम करें वो कोई जानवर चुनते हैं आम तोर पर एक जानवर जिसका बहुत इस्तमाल होता है वो है मुर्गी अरे आपको लगता है कि वो बेकार चली गई तो वे उसके जीवन को वो मुर्गी जवान और जीवन थोनी चाहिए न कीपकी हुई तो मुर्गी की जान निकाल दीजिए और उस जीव रूप का उपयोग अपने कुछ काम करवाने के लिए कीजिए बजाए इसके कि आप मुर्गी का शरीर धारण करें आप नियंतरे तरीके से उस मुर्गी से चीजें कराते हैं रिमोट कंट्रोल मुर्गी ठीक है एक रिमोट कंट्रोल मुर्गी खुद आपके मुर्गी बन जाने से बहतर है क्योंकि आपके मुर्गी बनने में खत्रा है आप अपना शरीर छोड़ कर गए आप एक मुर्गी के रूप में बाहर गए और कुछ करने की कोशिश किये और आप किसी की तंदूरी चिकन बन गए तो उन्होंने उन्ही चीजों को करने के लिए बहतर ज्यादा परिश्क्रित तरीके विक्सित किये क्या ये संभव है? क्या हनुमान का छोटा बड़ा बनना संभव है? बिल्कुल संभव है और आज भी ये घटना कई लोगों के द्वारा देखी जाती है विशेश रूप से हनुमान भक्तों में हनुमान के भक्तों के बीच रूप बदल लेना आज भी एक बहुत सामान्य बात है क्योंकि उन्होंने ये चलन शुरू किया था हनुमान एक सूपरमैन है बस थोड़ी सी पूँच और चेहरे की बनावट की अलावा बागी पूरे सूपरमैन है वो एक सूपर सूपरमैन है उनकी भक्ती ही उनकी शक्ती है उनके दिल में भक्ती इतनी मजबूत है कि उसकी वज़ा से वे सबसे अलग चमकते हैं अपनी सच्ची भक्ती के कारण तो भले ही आप एक बंदर हो अगर आप एक भक्त हैं तो आप अपने बंदरपन के परे जा सकते हैं और कुछ असाधारण बन सकते हैं यही हनुमान की कहानी है अगर आप एक गधे भी हो तब भी ये काम करता है तो हाँ तंत्र विज्ञान के कई पहलू है एक वेद इसके लिए समर्पित है अथर्व वेद पूरा इसी के बारे मे हैं